इस वीडियो में हम जो डिसकर्स करने वाले हैं वो Determiners या फिर Quantifiers का Part होता है मतलब की Determiners जो होते हैं या जिनने हम Quantifiers भी कहते हैं जो की Noun या Pranoun की Quantity को Determine करने वाले Words होते हैं उनके बारे में Additional Information बताने वाले Words होते हैं तो यह काफी सारे होते हैं पर इस वीडियो में हम Specifically दो Words के बारे में discuss करेंगे And these words are Little and Few देखो दोनों का ही जो मतलब होता है Hindi में वो होता है थोड़ा Hindi में दोनों का मतलब ही Little का भी और Few का भी दोनों का मतलब होता है थोड़ा पर जब हम English Grammar में देखते हैं तो दोनों में बहुत difference होता है दोनों का meaning मतलब slight quantity होती है पर वो अलग-अलग way में use किये जाते हैं तो वो हम इस वीडियो में देखते हैं So basically Little refers to non-countable or you can say uncountable nouns and is used with a singular form to indicate that something exists only in a small amount or to a slight degree मतलब कि ये use तो होता है किसी small amount को या जिसकी slight degree हो वो show करने के लिए जिसकी कम degree हो जो जादा extent में नहीं हो पर धियान क्या रखना है हमें कि ये uncountable noun के साथ ही आता है जैसे कि water, juice, milk ये सभी क्या है uncountable noun है uncountable nouns है, right तो अगर हमें इनकी quantity determine करनी है इनका small amount पताना है मुझे बोलना है कि मेरी bottle में थोड़ा सा पानी बचा हुआ है तो मैं क्या बोलूँगी I have little water left in my bottle तो यहाँ पर मैंने little क्यों use किया water के पहले क्योंकि water uncountable noun होता है और water singular form में ही use होता है जैसे कि waters नहीं होता है waters का meaning फिर क्या हो जाता है seas और oceans है तो यहाँ पर singular form में जो use होता है word वो साथ में वो uncountable nouns होने चाहिए तब ही हम क्या use कर सकते हैं little otherwise हम little use नहीं करेंगे ओके तो यह चीज़ आपके mind में fit हो जानी चाहिए कि अगर हम little की बात कर रहें तो हमारा noun क्या होना चाहिए यह फर्स्ट चीज़ तो वो uncountable होना चाहिए और secondly वो अपने singular form में लिखा हुआ होना चाहिए और अगर यह दोनों चीज़े हैं और हम उस noun के बारे में चोटी या कम quantity की बात कर रहे हैं तब हम क्या use करेंगे little अब बात करते हैं few के बारे में so few refers to countable nouns uncountable noun के साथ आता है वैसे few uncountable के साथ कभी नहीं आता है few आता है countable nouns के साथ जिनको हम गिन सकते हैं जैसे कि notebooks, tables, pans, fans तो इनके साथ ही हम few को use करते हैं और साथ ही में यह अपनी plural form में होना चाहिए मतलब अगर हम किसी एक चीज़ की बात कर रहे हैं किसी singular की बात कर रहे हैं तब हम few use नहीं करेंगे तब तो हमारे पास articles होते हैं ए और दो तो हम few कब use करते हैं जब हम plural form की बात कर रहे हो suppose I want to say that there are only few pages left in my notebook मेरी जो notebook है उसमें सर्फ कुछ ही pages बचे हैं तो यहाँ पर few सही है because pages are countable और यहाँ पर यह चीज़ भी है कि वो जो pages है वो एक से ज़्यादा है इसलिए क्या use किया मैंने few अब यह examples हैं वैसे तो मैंने दो examples आपको उसकी definition के साथ ही दिये यहाँ पर first example क्या है I have got little money left in my account मतलब कि मेरे account में कुछ ही पैसे बचे हुए हैं तो यहाँ पर आपको देखना है कि जो money है वो uncountable होता है जो rupees होते हैं आप जिनको count करते हो वो countable है पर जो money होता है वो हमेशा क्या होता है uncountable होता है या इसलिए हमने यहाँ पर क्या use किया है little ओके और second example है band has few friends in London मतलब band जो कि एक लड़का है उसके लंडन में कुछ दोस्त है तो यहाँ पर friends countable भी है और साथ ही में एक सल ज़्यादा है मतलब कि plural भी है इसलिए क्या आया है few तो इस example से और चीज़े clear हो गई है कि कब little आता है और कब few आता है little आता है जब चीज़े uncountable हो और singular हो और few आता है जब चीज़े countable हो और plural हो और दोनों का ही हिंदी में मिनिंग क्या होता है कुछ या फिर थोड़ा So I hope आपको little और few का पूरा concept clear हो गया होगा So this is all for this video Thank you so much प्रवाल